दोस्तो बिग बॉस सीजन 16 के गर में यदि आप इस समय अब्दूरोजिक को देखेंगे तो अब्दूरोजिक को देखकर हो सकता है कि आपको भी अब्दू से प्यार हो जाए ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तो आपको बता दे कि बीते दिन से निम्रित को और की तब्यत काफी खराब है जिसकी वज़े से वो अकसर एक जगर पर बैठी भी नजराती है दरसल उनको पीडर्स का पेन है जिसकी वज़े से वो ठीक तरीक ऐसे अभी काम नहीं कर पा रही है और उनको सक्त आराम की जरुवत है लेकिन दोस्तो यहां पर जहां गर के बाकी कंटेस्टेंड निम्रित को इगनोर करते हुए दिखाई दे रहे हैं तो वहीं अब्दूरोजी की एकलोते ऐसे कंटेस्टेंड है जो कि हर पल उनके साथ एक साय की तरह रहते हैं और उनका काफी अच्छे से खयाल रख रहे हैं जी हैं दोस्तो तरसूरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यहां पर किसी को भी जब परवा नहीं हुई तो अब्दूरोजी की वो कंटेस्टेंड था जिसको की निम्रित की काफी परवा होने लगी और उन्होंने जाकर कीचन में काम करही टीना और संद्रिया को कहा कि मुझे निम्रित का ब्रेकफास्ट दे दीजिए मैं उनको नास्ता दे कर आता हूँ हालांकि पहले तो टीना ने कह दिया कि कौन निम्रित वो खुदा कर ले लेगी लेकिन अब्दुरोजीक ने थोड़ी सी दादागिरी दिखाई और तुरंती वहां से प्लेट उठाई और निम्रित के लिए नास्ता लेकर चुपचाब उसको पकड़ा कर आ गए जो किसी इन देखने में काफी दिलचस्प था और निम्रित को भी ये चीज काफी अच्छी लग रही है कि अब्दु उनका इस तरीके से खयाल रख रहे है दोनों की दोस्ती को फैंस के द्वारा भी काफी पसंद किया जा रहा है यहां तक कि सल्मान खान को भी इन दोनों की दोस्ती काफी अच्छी लगती है फिलाल दोस्तो आपको अब्दु का ये नेचुर कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं यदि आप भी अब्दुरोजी के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि बिग बस की हर ख़बर आप तक पहुंचे सब से पहले